हेलो स्टूडेंट्स, मैं शशि भूषण तिवारी एक बार फिर से आप सभी का myclassroom के इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस छोटे से सेशन में हम vernier caliper के बेसिक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। जी हाँ, आपने ठीक सुना, सिर्फ रीडिंग कैसे लेते हैं मैं आपको ये बताऊंगा, ऐसा नहीं, रीडिंग ऐसे ही क्यों लेते हैं ये भी बताऊंगा। तो आज का ये सेशन शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले आप सभी हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो Like करना मत भूलिए, और हाँ, बेल आइकन तो आपको प्रेस करना ही करना है। तो आइए प्रिसाइज मेजरमेंट की दुनिया में एक बहुत ही सिंपल पर एलिगेंट इंस्ट्रूमेंट vernier caliper के बारे में समझते हैं। ये एक मेरे हाथ में एक नॉर्मल vernier caliper है जो आप सभी अपने स्कूल के लैब में देखते हैं। इसी vernier caliper का डायग्राम यहाँ पर बोर्ड पर आपको दिख रहा है। <clears throat> Students, इस vernier caliper में जैसा कि आप यहाँ भी देख सकते हो और यहाँ भी देख सकते हो, दो स्केल हैं। यहाँ पे देखने में शायद थोड़ी मुश्किल हो रही होगी, इसलिए इस डायग्राम की मदद लेते हैं। ये मेन स्केल कहलाता है। ये मेन स्केल एक नॉर्मल, अ, मिलीमीटर स्केल है, जो घर में आपके पास स्केल होता है ज्योमेट्री बॉक्स में, वैसा एक स्केल है। ये 8 से 9 के बीच का ये जो डिवीज़न है, this measures 1 centimetre and it has been divided into 10 equal parts. Each of these small divisions is equal to 1 millimeter. And there is one another scale that is known as vernier scale. ये जो यहाँ पे आपको फ्रेम दिख रहा है, जो एक्चुअली में स्लाइड कर सकता है इस मेन स्केल के ऊपर, ये जो छोटा सा घर जैसा आपको दिख रहा है, यहाँ पे एक स्केल बना होता है, इसके ऊपर, इसके ऊपर यहाँ एक स्केल बना होता है। ये स्केल vernier scale कहलाता है। दो स्केल हैं, एक मेन स्केल है और एक vernier scale है। मेन स्केल के एक एक डिवीजन जो है, छोटे वाले डिवीजन, वो 1 मिलीमीटर के इक्वल हैं, जबकि vernier scale का एक एक डिवीजन थोड़ा छोटा है, 1 मिलीमीटर से थोड़ा छोटा है। इन जनरल इस तरह के vernier caliper में, जिसका डायग्राम अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो, इस तरह के vernier caliper में vernier caliper के स्केल पे, वर्नियर के स्केल पे जो 10 डिवीजन्स होते हैं, 10 खंड होते हैं, वो इस स्केल के नौ छोटे-छोटे खंडों के बराबर होते हैं। इस स्केल का नौ खंड, nine divisions means nine millimetre, it is having same length as ten divisions on this scale, that is vernier scale, right. अब ये जो आप देख रहे हो यहाँ हमारे इस वर्नियर में ये थंब स्क्रू कहलाता है। ये इसकी मदद से थंब से थोड़ा ताकत लगा के इसको हम घुमाएँ तो ये vernier scale जो है इस मेन स्केल के ऊपर स्लाइड कर सकता है। और ये जो स्क्रू है एस, ये इस वर्नियर को लॉक करने के लिए है। जैसे अगर हम चाहते हैं कि ये वर्नियर का स्केल अब स्लाइड ना हो मेन स्केल पे, तो इसे हम टाइट कर देते हैं यहाँ पे। ये टाइट होने के बाद अब ये वर्नियर का स्केल मेन स्केल पे आसानी से स्लाइड नहीं होगा। तो ये रीडिंग लेने में हमारी मदद करता है, जैसा मैं अभी आपको बताऊंगा। ये जो दो जॉज हैं, ये जो दो जॉज हैं हमारे वर्नियर के, ये जॉज यूज किए जाते हैं जब हमें किसी बॉडी का या वायर का एक्सटर्नल डायमीटर मेजर करना हो। जैसे फॉर एग्जांपल ये एक सिलेंड्रिकल छोटा सा ग्लास है। मान लो हमें टास्क दिया गया कि इस ग्लास का आउटर डायमीटर मेजर करो, तो ऐसे मेजरमेंट करने के लिए मैं इन दो जॉज के बीच में इस ऑब्जेक्ट को ऐसे रखता हूं, जॉज को टाइटली इसके ऊपर फिट करता हूं, फिर इस स्क्रू को कस देता हूं, जिससे कि अब ये वर्नी, vernier scale मेन स्केल के ऊपर स्लाइड नहीं करेगा। आप चाहें तो अगर ये हट रहा हो तो हटा भी लें, अदरवाइज वहां रख, रहने दें। अब हम इसके ऊपर रीडिंग लेते हैं, तो स्क्रू टाइट करने से vernier scale मेन स्केल के ऊपर डिस्प्लेस नहीं होगा और हमारी रीडिंग सही होगी। तो इन जॉज का इस्तेमाल हमें करना है जब भी हम आउटर डायमीटर ऐसी कोई चीज मेजर करना चाहते हैं। अगर हम इस ग्लास के इनर डायमीटर को मेजर करना चाहते हैं, इस सिलेंडर के इनर डायमीटर को मेजर करना चाहते हैं, फिर हम इन दो जॉज का इस्तेमाल करते हैं। इन दो जॉज का कैसे इस्तेमाल करते हैं, ये हम इसको ऐसा फंसाते हैं इसके ऊपर। ये देखिए, ये जो जॉज हैं ये टाइटली फिटिंग हो गए इनर वॉल के ऊपर। अब फिर से एक बार हम अपने इस स्क्रू को टाइट कर देंगे, जिससे कि हमारी रीडिंग अब गड़बड़ ना हो। और हम यहाँ पे vernier scale और मेन स्केल की रीडिंग लेंगे। कैसे लेना है उस पे अभी हम डिस्कशन करेंगे। एक और चीज़ मेजर कर सकते हो आप इस vernier scale को यूज करके, वो है इस सिलेंडर की डेप्थ। अगर आपको इस सिलेंडर की डेप्थ मेजर करनी है तो उसके लिए यहाँ पे एक स्टेम दिया होता है, इसको हम vernier caliper का स्टेम कहते हैं। और डेप्थ मेजर करने के लिए हम इसको देखिए ध्यान से, वर्नियर को ऐसा रखते हैं इसके एज के ऊपर और फिर इसको स्लाइड करते हैं। इसको स्लाइड करने से ये स्टेम देखिए बाहर आ रहा है, ठीक है। तो ये स्टेम जैसे ही कंटेनर के बॉटम पे पहुंचा, ये अब और स्लाइड नहीं होगा, ये फिक्स हो गया, अब ये इसके नीचे नहीं जा रहा है। तो अब हम इसकी रीडिंग लेकर इसके डेप्थ को समझ सकते हैं। तो रीडिंग कैसे लेते हैं इस पे अभी हम थोड़ी देर से आते हैं, लेकिन आप मेरी बात को समझ लीजिए कि हम इस सिंपल से इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करके इस सिलेंडर का एक्सटर्नल डायमीटर, इंटरनल डायमीटर, इसकी डेप्थ, इन चीज़ों को मेज़र कर सकते हैं। एक नॉर्मल मिलीमीटर स्केल से अगर हम मेजरमेंट करते हैं तो हमारी प्रेसिजन जो है वो वन मिलीमीटर के ऑर्डर की होती है। लेकिन vernier scale से जब हम मेजरमेंट करते हैं तो हमारा प्रेसिजन इंप्रूव हो जाता है, हमारा प्रेसिजन पॉइंट वन मिलीमीटर हो जाता है। ठीक सुना आपने, वन मिलीमीटर का वन टेंथ, वन मिलीमीटर का वन टेंथ। एक नॉर्मल स्केल को सिर्फ यूज करेंगे तो हमारी प्रेसिजन जो है वो वन मिलीमीटर है, लेकिन vernier scale को यूज करेंगे तो हम पॉइंट वन मिलीमीटर प्रेसिजन के साथ मेजरमेंट कर सकते हैं। दैट मीन्स एक नॉर्मल स्केल को यूज करके 11 millimetre long object, 11 millimetre long object या किसी चीज का डायमीटर मान लो मेजर कर रहे हो तो 11 मिलीमीटर डायमीटर और 11.1 मिलीमीटर डायमीटर में फर्क नहीं किया जा सकता। 11.1 और 11 इतना बारीक फर्क इस ऑर्डिनरी स्केल को यूज करने से हम महसूस नहीं कर पाएंगे। और एक चीज की लेंथ 11 मिलीमीटर हो और दूसरे की लेंथ 11.1 मिलीमीटर हो तो इस सिंपल स्केल को यूज करके शायद हर कोई 11 मिलीमीटर ही लिख देगा। लेकिन जब हम वर्नियर को यूज करते हैं तो इसका लीस्ट काउंट 0.1 मिलीमीटर होता है और वर्नियर यूज करने से हम 11 मिलीमीटर और 11.1 मिलीमीटर में डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, फर्क कर सकते हैं। 11 मिलीमीटर लेंथ की चीज का लेंथ 11 मिलीमीटर रिकॉर्ड होगा और 11.1 मिलीमीटर लेंथ की चीज का लेंथ 11.1 मिलीमीटर रिकॉर्ड होगा। तो वन टेंथ ऑफ मिलीमीटर इस एक्यूरेसी तक हम वर्नियर को यूज करके मेजरमेंट कर सकते हैं। तो आइए समझते हैं कि ये vernier scale इस प्रिसाइज मेजरमेंट में हमारी मदद कैसे करता है। इसके लिए सबसे पहले <clears throat> आपको आ, ये जानकारी मैं दे दूं ये जानकारी मैं दे दूं कि vernier scale जो अभी आपने देखा उसमें 10 छोटे-छोटे डिवीजन मेन स्केल के 9 डिवीजन के बराबर होते हैं, जैसा कि ऊपर वाले डायग्राम में आप देख सकते हो। ये मेन स्केल का एक डिवीजन, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 डिवीजन। दैट मीन्स यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई है ये 9 मिलीमीटर है। मेन स्केल का 9 डिवीजन लिया हमने। उतने ही लेंथ में vernier scale पे 10 डिवीजन्स बने हुए हैं। vernier scale पे 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10, ये 10 डिवीजन्स बने हुए हैं उतनी ही लेंथ में जितने लेंथ में मेन स्केल के 9 डिवीजन्स बने हुए हैं। अगर एक वर्नियर बहुत अच्छा है, उसमें कहीं कोई गड़बड़ी नहीं है, तो ऐसे में जब हम इस वर्नियर के जॉज को, इसके दोनों दांतों को बिल्कुल आपस में सटा देते हैं ऐसे, तो vernier scale का जीरो और मेन स्केल का जीरो कंसाइड करना चाहिए। जैसा इस डायग्राम में दिख रहा है आपको, ये मेन स्केल का जीरो है और ये जहां पर है वहीं पर मे vernier scale का भी जीरो है। दोनों जीरोस कंसाइड कर रहे हैं। अगर वर्नियर इतना अच्छा हो, आइडियली हम यही चाहते हैं कि ऐसा ही हो, अगर vernier scale ऐसा हो तो हम कहते हैं उसमें कोई जीरो एरर नहीं है, there is no zero error. आपके घर में सिंपली जो वेइंग मशीन है, आ, जिस पे आप अपना वेट मेजर करते हो कभी-कभी, आ, उस पे आप अभी खड़े नहीं हुए और उसमें 1 किलोग्राम की रीडिंग दिख रही है, तो उसमें एरर है। जब उस पे कोई वेट नहीं रखा गया तो उसकी रीडिंग एग्जैक्टली जीरो होनी चाहिए, तब हम कहेंगे कि इस इक्विपमेंट का जीरो एरर नहीं है, there is no zero error. Similarly जब इन जॉज के बीच में कोई भी चीज नहीं रखी गई है, दोनों जॉज एक दूसरे को टच कर रहे हैं, ऐसे में, ऐसे में दोनों स्केल के जीरो कंसाइड करने चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो बहुत ही आइडियल सिचुएशन है, हमारे वर्नियर में कोई जीरो एरर नहीं है। लेकिन जब आप अपने स्कूल की लैब में जाते हो, आपको एक vernier scale दे दिया गया, तो मोस्ट लाइकली आपको कुछ ऐसा या ऐसा दिख सकता है। मैं अपने vernier scale में देखता हूं, जी हाँ, इसमें मुझे ऐसा दिख रहा है। ऐसा दिखने का मतलब क्या है, देखिए ये जो मेन स्केल का जीरो है, ये जो मेन स्केल का जीरो है, इसके कंपैरिजन में वर्नियर का जीरो लेफ्ट में है, ये इसके आगे चला गया, निकल गया। और इस डायग्राम में क्या है देखिए, ये जो मेन स्केल का जीरो है, वर्नियर का जीरो इससे राइट में आ गया। वर्नियर का जीरो यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, थोड़ा सा ऐसा एग्जैजरेट कर दे रहा हूं। तो वर्नियर का जीरो जो है वो मेन स्केल के जीरो से आगे खिसका हुआ है। इसका क्या मीनिंग हुआ, जरा कॉमन सेंस से सोचते हैं। इसका मीनिंग ये हुआ कि जब कोई ऑब्जेक्ट यहां नहीं है तो एक्चुअली इसकी थिकनेस इन दोनों जॉज के बीच में जो ऑब्जेक्ट है उसकी थिकनेस जीरो होनी चाहिए, कुछ भी नहीं है वहाँ, तो थिकनेस शुड बी जीरो। पर ये जीरो रीडिंग नहीं दे रहा है। vernier scale जो है वो खिसका हुआ है आगे, दैट मीन्स ये स्केल बता रहा है कि इन जॉज के बीच में कोई चीज है जिसकी कुछ तो थिकनेस है, जबकि हम देख रहे हैं कि कुछ भी नहीं है। तो आइडियली हमें रीडिंग जीरो मिलनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ कुछ पॉजिटिव रीडिंग मिल रही है, कुछ पॉजिटिव रीडिंग मिल रही है। मैं भी एक मिनट के लिए एक एग्जांपल के लिए बोलता हूँ, पॉइंट थ्री मिलीमीटर। तो जब जीरो रीडिंग मिलनी चाहिए वहां पॉइंट थ्री मिलीमीटर मिल रहा है। ये ऐसी बात हो गई जैसे वेइंग स्केल पे आप खड़े नहीं हैं लेकिन वन किलोग्राम की रीडिंग दिख रही है। फिर आप वेइंग मशीन पे खड़े हुए, अब रीडिंग आई फिफ्टी वन, तो क्या आप उस रीडिंग को ट्रस्ट करोगे? नहीं। आपका सही वेट हुआ फिफ्टी केजी। क्यों? क्योंकि जब आप नहीं खड़े थे तो भी वो वन केजी दिखा रहा था, अब आप उस पर आ गए तो फिफ्टी वन दिखा रहा है। तो वन केजी का जो एरर है उसको सब्ट्रैक्ट करना है आपको, तब तो आपका ट्रू वेट मिलेगा। बिल्कुल ऐसी बात है, जब दोनों जॉज क्लोज हैं, इनके बीच में कोई ऑब्जेक्ट है ही नहीं, इस समय रीडिंग जीरो होनी चाहिए थी। लेकिन ये देखिए, इस जॉ, फिक्स्ड जॉ के रेस्पेक्ट में ये स्लाइडिंग जॉ जितनी दूर चलेगा ये vernier scale उतना ही ट्रैवल करेगा। ये जॉ अगर यहां से पांच सेंटीमीटर इधर खिसका है तो vernier scale मेन स्केल पे पांच सेंटीमीटर खिसका है। दैट मीन्स जब हम जॉज को क्लोज रखते हैं, जीरो जीरो के साथ कंसाइड कर रहा है। अब मैं यहां बीच में कुछ रख दूं, ऐसा एक मिनट के लिए मान लीजिए कि इसका जो डायमीटर है पांच सेंटीमीटर है, जस्ट इमेजिन। इसका मीनिंग क्या हुआ? क्लोज पोजीशन से ये जॉ पांच सेंटीमीटर इस तरफ शिफ्ट हुई। जी हाँ, इस जॉ के साथ साथ ये vernier scale भी चल रहा है, तो ये vernier scale को भी पांच सेंटीमीटर चलना पड़ेगा। जैसे ही उस ऑब्जेक्ट को मैं यहां रखूंगा, ये जीरो जाके पांच सेंटीमीटर पे टिकेगा और मैं समझ जाऊंगा कि अच्छा इसकी विड्थ पांच सेंटीमीटर है, क्योंकि ये स्केल पांच सेंटीमीटर खिसका मेन स्केल के ऊपर। तो यहां जब मैंने कोई ऑब्जेक्ट नहीं रखा तो ऑलरेडी ये स्केल शिफ्टेड है। मीन्स ये कह रहा है कि यहां पे पॉइंट थ्री एम एम थिकनेस की कोई चीज है जो कि है नहीं। तो ये एक्सेस रीडिंग है जिसको हमें आगे चलकर अपनी रीडिंग में से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। वैसे ही जैसे इक्यावन केजी में से वन केजी को मैंने सब्ट्रैक्ट कर दिया। और अगर आपने ये सिचुएशन देखी, ये ऐसी है जैसे वेइंग मशीन पे आप खड़े नहीं हुए और आपको जो कांटा है वो जीरो से इधर दिख रहा है। मान लीजिए ये आपकी वेइंग मशीन है, यहाँ जीरो लिखा है, यहाँ वन लिखा है, यहाँ टू लिखा है, और अभी आप इस पे आए नहीं हो, इस वेइंग मशीन पे खड़े नहीं हुए हो और पॉइंटर ऐसा दिखा रहा है, तो ये जो पॉइंटर है तो निगेटिव रीडिंग शो कर रहा है, निगेटिव रीडिंग शो, शो कर रहा है। मान लीजिए पॉइंट फाइव के जी, कोई चीज नहीं है तो ये माइनस पॉइंट फाइव के जी बोल रहा है। अब आप इसके ऊपर अगर खड़े होते हो और आपका वेट 49.5 आता है, पॉइंटर 49.5 पे जाता है, तो आपका ट्रू वेट क्या हुआ? 50 हुआ ना, क्योंकि जीरो को ये माइनस पॉइंट फाइव बताता है। तो जब रीडिंग 49.5 आ रही है तो एक्चुअल ट्रू वेट कितना हुआ? 50, इजंट it? जी हाँ, तो ऐसे जीरो एरर को हम पॉजिटिव एरर कहते हैं। पहले से कुछ रीडिंग है पॉजिटिव रीडिंग, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे मेन रीडिंग में से, तब हमें एक्चुअल मेजरमेंट मिलेगा। और ये जो निगेटिव एरर है, जब जीरो प्रोजेक्टेड है बाहर की तरफ तो ये निगेटिव एरर है, पहले से निगेटिव रीडिंग है, इस रीडिंग को हम अपनी मेन रीडिंग में जब ऐड कर देंगे तब जाके हमें एक्चुअल मेजरमेंट मिलेगा। So negative error is added to any measurement that we do and positive error is subtracted from any measurement that we do. I hope this thing is very clear to all of you. Uh, now let us try to understand how do we take reading using a vernier scale. Students, suppose, uh, when jaws are closed, everything is fine. There is no zero error. When jaws are closed, let us assume an ideal situation that there is no zero error. First of all, assume there is no zero error, right? Now, I place some object, I place some object between the jaws and the vernier scale has moved. Vernier scale has moved. I have taken a hypothetical situation जिसमें हम देख रहे हैं कि vernier scale का जो जीरो है, ये जो vernier scale का जीरो है, ये मेन स्केल पे कितना स्लाइड हुआ है? मेन स्केल इधर, इधर से कहीं शुरू हुआ था 0 1 2 3 4 5, और हर डिवीजन को बहुत मैग्नीफाई कर दिया है मैंने जिससे हम समझ सकें। Each small division is 1 millimeter basically. So 40 millimeter, right? Then that is 4 centimeter, 41, 42, 43, 44. देखिए वर्नियर का जो जीरो है वो मेन स्केल पे 44 मिलीमीटर के आगे शिफ्ट हो चुका है। इसका मीनिंग ये हुआ कि जब ये जॉ क्लोज था उस पोजीशन से ये vernier scale 44 से कुछ ज्यादा शिफ्ट हुआ है। That means jaws के बीच में जो ऑब्जेक्ट रखी गई थी उसकी विड्थ 44 मिलीमीटर से थोड़ी ज्यादा है। कितनी ज्यादा है? इतनी ज्यादा है, इतनी।
क्योंकि वर्नियर का जो जीरो है वो 44 के थोड़ा आगे चला गया है। इसको हम लिख लेते हैं, मान लो एक मिनट के लिए बातचीत में आसानी के लिए इसको x मान लेते हैं। तो actual width of that object is 44 plus x, isn't it? So, uh, width और diameter, whatever you are measuring, width is basically 44 plus x millimeter. Am I right? वो x क्या है वो हमें नहीं पता है, हमें पता लगाना है। But one thing is sure that width of this object or the outer diameter of this cylinder is greater than 44 millimeter. It is slightly greater than 44 millimeter. It is greater by an amount x, and we wish to know the value of x. Yes, it can be done. Yes, it can be done. देखिए कैसे करते हैं, ध्यान से देखिएगा। आ, इस लाइन को देखिए, मेन स्केल के इस लाइन को देखिए, 44, ये 44 है, राइट? 44 से वर्नियर का जीरो थोड़ा आगे है, वो x हमें पता लगाना है। ये पता लगाने के लिए हम vernier scale और मेन स्केल के डिवीजन्स को ध्यान से देखना शुरू करते हैं। ये डिवीजन और ये डिवीजन अलग है, ये भी अलग है, ये भी अलग है, ये भी अलग है, ये भी अलग है, ये कंसाइड कर रहा है लगता है। यहाँ थोड़े से लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है, मैंने जानबूझ के ऐसा बनाया है। ये कुछ लोग बोलेंगे कि हाँ ये कंसाइड कर रहा है, कुछ लोग बोलेंगे कि नहीं ये वाला डिवीजन कंसाइड कर रहा है। ठीक है, इतना एरर तो ऑब्जर्वर टू ऑब्जर्वर होगा ही होगा। अभी मुझे जो दिख रहा है कि मेन स्केल के इस डिवीजन से vernier scale का ये डिवीजन परफेक्टली कंसाइड कर रहा है। इस डिवीजन को मैंने मार्क कर दिया। एक्स की वैल्यू निकाल रहा हूं मैं, कैसे निकालूंगा ये देखिए, प्लीज यहां से देखिए। यहां 44 से फिफ्टियथ डिवीजन, मतलब ये 6 खंड है मेन स्केल के, 1 2 3 4 5 6। यहां से यहां की दूरी अगर कोई मुझसे पूछेगा तो मैं बोलूंगा it is 6 times main scale division. Main scale division means 1 millimetre. ये मेन स्केल का हर खंड 1 मिलीमीटर के इक्वल है, इसलिए यहां से यहां की जो दूरी होगी ये 6 times main scale division, in this case it is 6 millimetre, isn't it. अब इसी लेंथ को मैं एक डिफरेंट तरीके से लिखता हूं, मैं ऐसे लिखता हूं x plus 6 times vernier scale division. देखिए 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 देखिए, एकदम मेन बात यही है। यहां से यहां की दूरी को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं ना, x plus vernier scale का एक डिवीजन, दो डिवीजन, तीन डिवीजन, चार डिवीजन, पांच डिवीजन और छह डिवीजन। इस लाइन और इस लाइन के बीच का डिस्टेंस मेन स्केल पे पढ़ा तो 6 main scale division, that is 6 millimetre.
और vernier scale पे अगर इस डिस्टेंस को समझने की कोशिश करें तो x plus 6 divisions of vernier scale. So what is the value of x? This implies that value of x is 6 times main scale division minus vernier scale division, isn't it? So value of x is 6 times main scale division minus vernier scale division. Now in this particular vernier, what is main scale division? Main scale division is 1 millimeter. I am writing in millimeter, 1 millimeter. And what is vernier scale division? Vernier scale division कितना है बताइए? मैंने कहा था वर्नियर के 10 खंड, 10 vernier scale division is same as 9 main scale division. Do you remember that? Main scale के 9 खंड और vernier scale के 10 खंड बराबर है। तो 10 vernier scale division is 9 millimeter, isn't it? So value of 1 vernier scale division is 0.9 millimeter. Vernier scale के ये जो 10 खंड हैं ये एक्चुअली में 9 मिलीमीटर के बराबर है। तो vernier scale का जो एक खंड है वो 9 बाई टेन, पॉइंट नाइन मिलीमीटर के इक्वल है। वापस से देखते हैं इसको, यहां से यहां का distance 6 times main scale division है, which is same as x plus 6 times of vernier scale division. So value of x will be, value of x will be 6 times main scale division minus 6 times vernier scale division. So there is 6 times main scale division is 1 millimeter and vernier scale division is, vernier scale division is 0.9 millimeter. Each division of vernier scale is 0.9. So this becomes 0.1 into 6, 0.6 millimeters. Students, ध्यान दीजिए, we have calculated x. This may appear very very simple, पर सोचिए जिसने पहली बार इस इंस्ट्रूमेंट को डिजाइन किया होगा, सोचा होगा, कितना सोचा होगा कि दो स्केल बनाओ, एक के डिवीजन दूसरे से थोड़ा छोटा रखो और अब आप मिलीमीटर के 1/10 तक मेजर कर सकते हो। जी हाँ, आपने ये x मेजर कर लिया, x की वैल्यू है 0.6 millimetre, 0.6 millimetre. So what is our reading? So what is the width of or diameter of that object? The main scale reading, main scale reading is 44. We are damn sure कि ये जो vernier scale है, ऑब्जेक्ट को रखने के बाद वर्नियर का स्केल 44 मिलीमीटर तो खिसका ही है, प्लस x खिसका है, तो जो डायमीटर है या विड्थ है, it is 44 plus x.
What is x? 0.6. So it is 44.6. 44.6 millimeter. ध्यान दीजिए, अगर आपने ऑर्डिनरी स्केल यूज किया होता तो आप 44 मिलीमीटर, 45 मिलीमीटर बता सकते थे, 44.6 तो कभी नहीं बता सकते थे, isn't it? That's great. So the minimum length that can be measured using a vernier scale is 0.1 millimeter. It is known as least count of the vernier scale. It is known as least count or the smallest length that this scale can measure. So vernier caliper has a least count of 0.1 millimeter. या मैं ज़्यादा रिफाइंड लैंग्वेज में बोलूं तो least count of vernier scale division is 1 main scale division minus 1 vernier scale division. Main scale के डिवीजन और vernier scale के डिवीजन में अंतर इस एग्जांपल में 1 माइनस पॉइंट नाइन, पॉइंट वन एम एम है। Therefore least count in this example is 0.1 mm. Now students, question बनाने वाले डिफरेंट टाइप के vernier कैलिपर्स इमेजिन कर सकते हैं और एग्जिस्ट भी करते हैं ऐसे कैलिपर्स। वो कह सकते हैं कि 20 divisions of vernier scale, there are 20 divisions on vernier scale and 20 divisions of vernier scale has got same length as 19 divisions of main scale. ऐसा भी कह सकते हैं वो 20 divisions on vernier scale, each division on vernier scale is slightly smaller than main scale division. 20 divisions of vernier scale has got same length as 19 divisions on main scale. In that case, what will be least count? Can you answer that? Can you answer that? Let us say each main scale division is 1 millimeter. Each main scale division is 1 millimeter. Now 20 times of vernier scale division is same as 19 times of main scale division, that is 19 millimeter. So one vernier scale division is 19 upon 20 millimeter, isn't it? And what is the least count? Least count is, least count is one main scale division 1 millimeter minus one vernier scale division. Vernier scale का एक खंड कितना बड़ा है, मेन स्केल का एक खंड कितना बड़ा है, vernier scale का एक खंड कितना बड़ा है, दोनों का अंतर, इसी को कहते हैं least count. That is the smallest length that your vernier can measure. So this is the least count of this instrument, 1 by 20, 1 by 20 millimeter, right, 0.05 millimeter, 1 by 20.
I hope this is crystal clear to all of you. Okay. So, we have assumed that our vernier has no zero error. Our vernier has no zero error, and we have taken this measurement for outer diameter of this cylinder, and let us say this is what the scale shows. In that case, we conclude that diameter of the cylinder is 44.6 millimeter, 44.6 millimeter. Now, let us assume that the vernier caliper has got some error, some zero error. It is not an ideal case, it has got some zero error. लेकिन जब हमने इसको ऐसा फंसाया तो हमारी रीडिंग यही आई। एक मिनट के लिए मान लो this is the final reading. So the final reading is 44.6 millimeter, but this is not the correct diameter because the vernier was having some zero error. So this is not the correct diameter. Then what do we need to do? We will have to first of all find whether the zero error is a positive zero error or negative zero error, and then what is its value, and thereafter we will have to make correction in that measurement to get the exact diameter of this thing. So let us assume that the vernier caliper was having some positive error originally. That means when the jaws are closed, जब दोनों jaws एक साथ हैं, जब हमने वो सिलेंडर नहीं रखा है, उस समय हमें vernier scale ऐसा दिख रहा था, मान लीजिए, then it is having positive error. What is the value of error? Value of error means what is this x? This is, this is error. This is the error, isn't it? 0 0 के ऊपर होना चाहिए. It's not there, shifted. <coughs> Sorry, shifted by an amount x. What is value of x? That is the error. How will we find that? Again same trick. हम देखेंगे कि वर्नियर का कौन सा डिवीजन मेन स्केल के मार्क से, बेसिकली vernier scale पे कौन सा मार्क मेन स्केल के मार्क से एग्जैक्टली कंसाइड कर रहा है। हम यहाँ पे देखते हैं ये दोनों नहीं कर रहे हैं कंसाइड, ये नहीं कर, ये कर रहा है, ये एग्जैक्टली कंसाइड कर रहा है। So the third division or the third mark on the vernier scale coincides with some mark on the main scale. Again we will play the same trick. How much is this length? This is equal to 3 main scale division, isn't it? And this is same as x plus 3 vernier scale division.
This is 3 main scale division, that is 3 millimeter. And how much is this length when I read it on vernier scale? Vernier के 3 खंड plus x, 3 vernier scale division plus x. So what is value of x? 3 times of main scale division minus vernier scale division. So this becomes 3 into 0.1. ये वही vernier scale है जिसकी चर्चा अभी हम कर रहे थे। We have found that one main scale division minus one vernier scale division is known as least count and it is 0.1 millimeter. So this is 0.3 millimeter. So positive zero error is there and the error is 0.3 millimeter. इस वर्नियर को यूज करके जब हमने इसका डायमीटर मेजर किया तो जैसा हमने पिछले एग्जाम्पल में देखा कि हमारी रीडिंग आई थी शायद if I am not forgetting 44.6 millimeter. So our reading was, reading was 44.6 millimeter. Now this is excess reading. जब जीरो होना चाहिए था तब 0.3 रीडिंग है, तो जब रीडिंग इतनी है तो I will conclude that true value is, true value is 0.3 less than this. Zero होने पे वो 0.3 दिखाता है, तो जब इतना दिखा रहा है तो 0.3 एक्सेस दिखा रहा है। So I will subtract this zero error. Positive zero error होने से सब्ट्रैक्ट करना है। So I will say that this is the diameter of that particular cylinder. Now let us consider that the vernier caliper, when there was no object between its jaws, appeared like this. That means जब jaws के बीच में हमने वो सिलेंडर नहीं रखा था तो the zero of the vernier was protruding out of the, uh, zero of the main scale like this. Uh, let us say the length is x. ये x extra बाहर निकला हुआ था, right? This is negative error. इस एरर को हमें अपनी फाइनल रीडिंग में जोड़, जोड़ना पड़ेगा। पहले x पता करते हैं, सेम ट्रिक, बट इस बार अगर आप इधर से देखोगे तो ज्यादा आसान पाओगे। क्यों? जब ये जीरो और ये जीरो कंसाइड करते हैं तो ये वर्नियर का जो 10th डिवीजन है ये कहां होना चाहिए? ये मेन स्केल के 9th डिवीजन पे होना चाहिए। ये वाली चीज यहां थी जब ये जीरो यहां होता। जितना वर्नियर का जीरो आगे खिसका है उतना ही वर्नियर का टेंथ मार्क यहाँ आगे खिसका है, मेन स्केल के नाइन्थ डिवीजन से उतना ही ये आगे है। तो this x and this x are equal. This is also something important that you should understand. आप दोनों तरफ से सोच के एक्स की वैल्यू लिख सकते हो। चलो हम इधर से सोचते हैं for a change, just for a change. अब देखो हम यहाँ से, यहाँ से देखेंगे कि कौन सा डिवीजन मेन स्केल के डिवीजन से मैच कर रहा है। ये मुझे दिख रहा है कि एकदम परफेक्टली मैच कर रहा है ये। तो वर्नियर का 1 2 3 इधर से उल्टे साइड से तीसरा डिवीजन मेन स्केल के डिवीजन से मैच कर रहा है। Am I right? तो प्लीज देखिए ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है, this is 3 main scale division and it is same as x plus 3 vernier scale division, isn't it? It is x plus 3 vernier scale division. हम उल्टे साइड से देख रहे हैं कि कौन सा डिवीजन मेन स्केल के डिवीजन से मेल खा रहा है। आप इधर से भी सोच सकते हो, पर मैं इधर से सोच रहा हूं just for a change. So x is 3 times main scale division minus vernier scale division. And in our vernier caliper, we have repeatedly said that the least count is 0.1, so this is 0.3 millimeters. So in this particular case, students, the vernier is having a negative, uh, zero error of 0.3 millimeters. So whatever final reading you are getting, you should add, you should add this value to that reading. जैसे हमने जब सिलेंडर का ये चीज, uh, मेजर किया था तो it was, uh, if I could recall it correctly, 44.6 millimeter. So now the true diameter will be 44.6 plus 0.3 millimeter. So it makes it 44.9 millimeter, right? So students, I hope that all of you have understood the concept of vernier caliper. If you have understood it properly, you will definitely be able to do questions based on vernier caliper in whichever exam you are appearing. So thank you for watching this video and being patient with me. In the last, I would again repeat that please like our video and subscribe to our channel. Thank you.